हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे। Class-12th Chemistry Ncert में आज का टॉपिक है विटामिन। आपका Chapter-10 चल रहा है न्यू एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग बच्चों, जिस चैप्टर का नाम है जैव अणु। आप किसी भी स्टेट बोर्ड से हैं, आप पढ़ सकते हैं। कुछ बच्चे हमेशा मैसेज करते हैं कि सर आप इस बोर्ड को पढ़ाइए, है ना, ये हमारे सिलेबस में है कि नहीं है, हम पढ़ाई करें कि नहीं करें। तो आप अपने सिलेबस को एक बार देख लो। हालांकि ये चैप्टर किसी भी बोर्ड से नहीं हटा है, इसलिए सबको ये चैप्टर जैव अणु वाला चैप्टर पढ़ना ही चाहिए। इसके पहले हमने इस चैप्टर का जो भी लेक्चर प्रोवाइड किया है वो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। और आज की इस लेक्चर में आप लोग मुख्य रूप से ऑब्जेक्टिव तैयार करेंगे, क्योंकि यहाँ से ऑब्जेक्टिव भर भर के पूछा जाता है। पहला ही क्वेश्चन बनता है, विटामिन की खोज किसने की थी? तो फंक ने की थी। यहां पर देखिए, विटामिन किसे कहते हैं, विटामिन का वर्गीकरण, क्वेश्चन ऐसे ही पूछा जाता है। विटामिन किसे कहते हैं, विलेयता के आधार पर विटामिन के वर्गीकरण को समझाइए। देखिए, शरीर की कुछ प्रक्रियाओं के नियमन हेतु आवश्यक कार्बनिक यौगिक विटामिन कहलाते हैं, जो हमारे शरीर के लिए अत्यंत सूक्ष्म मात्रा में आवश्यक होते हैं, किंतु इनकी कमी होने से हमारे शरीर में रोग उत्पन्न हो जाता है। कुल मिलाकर के विटामिन भी एक जटिल कार्बनिक यौगिक है जो मुख्य रूप से एमीन ग्रुप का होता है। ध्यान रखिएगा, क्योंकि बच्चों जो विटामिन होता है ना, इसकी दूसरी परिभाषा है सजीवों के शरीर में पाए जाने वाले एमीन्स को विटामिन कहते हैं, क्योंकि विटामिन जो है विटाल प्लस एमीन से मिलकर बना होता है। मतलब मुख्य रूप से एमीन का ये घटक है। तो जिस प्रकार से भी आपने प्रोटीन पढ़ा, एमिनो अम्ल पढ़ा, एंजाइम पढ़ा, इसके बाद आपने न्यूक्लिक अम्ल हमने पूरा आपको कंप्लीट कराया, सब में कहीं ना कहीं एक कार्बनिक यौगिक ही है। तो यहां पर भी विटामिन भी एक कार्बनिक यौगिक ही है। जैसे अभी हम आगे चलकर इसका सूत्र भी बताएंगे तो आप समझ जाओगे। तो हमारे शरीर में कुछ आवश्यक ऐसे कार्बनिक यौगिक जो अल्प मात्रा में आवश्यक होते हैं और शरीर की क्रियाओं का एक प्रकार से संचलन करते हैं, और इनकी कमी से हमारे शरीर में रोग उत्पन्न हो जाता है, जिसे हम कहते हैं विटामिन। ठीक बच्चों, एक जटिल कार्बनिक यौगिक है, ध्यान रखिएगा। इसमें भी कार्बन रहेगा, हाइड्रोजन रहेगा, ऑक्सीजन रहेगा, इसमें भी पाया जाता है और हमारे शरीर में क्रियाओं को संचालित करने के लिए आवश्यक होता है। यदि इसकी कमी हो गई तो फिर हमारे शरीर में कई प्रकार के रोग उत्पन्न हो जाते हैं, इसे हम विटामिन कहते हैं। ठीक है, कई बुक्स में अलग-अलग परिभाषा मिलता है, आपको परेशान नहीं होना है। आप इतना जरूर लिख दें कि ये ऐसे कार्बनिक यौगिक जो हमारे शरीर में अल्प मात्रा में आवश्यक होते हैं किंतु इनकी कमी से हमारे शरीर में विशेष प्रकार के रोग उत्पन्न हो जाते हैं जो मुख्य रूप से एमीन है, हम इसे विटामिन कहते हैं। ओके, इतना लिख सकते हैं बच्चों। विटामिन के वर्गीकरण के बारे में बात करें तो विटामिन को विलेयता के आधार पर या घुलनशीलता के आधार पर दो भागों में बांटा गया है। एक जल में विलेय विटामिन, दूसरा वसा में विलेय विटामिन। मतलब ऐसे विटामिन जो जल में विलेय होते हैं, जल में मिल जाते हैं, और ऐसे विटामिन जो वसा में मिल जाते हैं, ठीक है, उसे हम बोलेंगे बच्चों जल में विलेय विटामिन और वसा में विलेय विटामिन। यानी जो जल के साथ मिल जाते हैं, और जो भी विटामिन जल के साथ मिल जाते हैं वो हमारे शरीर में अत्यंत मात्रा में उत्सर्जित हो जाते हैं शरीर से। जैसे मूत्र के द्वारा ये विटामिन निकल जाते हैं, जैसे विटामिन बी हो गया, विटामिन सी हो गया, विटामिन एच हो गया। ये ऐसे विटामिन हैं जो जल में विलय होते हैं, और यदि मानव शरीर से उत्सर्जन के बारे में बात करें तो सबसे ज्यादा विटामिन में से इन तीनों का उत्सर्जन होता है। इसीलिए इनका हम स्रोत का जो उपयोग है अत्यधिक मात्रा में करते हैं कि भाई जैसे विटामिन बी, सी, एच कहाँ से मिलेगा। जैसे दूध का सेवन लोग कहते हैं कि हमेशा आप करिए, विटामिन बी मिलता है, और हमारे शरीर में विटामिन बी की कमी हमेशा बनी रहे। क्यों? क्योंकि ये जल में विलय हो जाता है और जल में विलय होने के कारण मूत्र विसर्जन से इसका भी विसर्जन हो जाता है, ध्यान रखिएगा, ठीक। और जैसे आपका हो गया vitamin A, vitamin D, vitamin E, vitamin K, ये ऐसे विटामिन हैं जो वसा के साथ मिल जाते हैं। अब वसा मतलब तेलीय पदार्थ, जैसे आप घी खाते हैं, दूध में कुछ वसा बना रहता है बच्चों, ठीक है, जिससे घी बन जाता है। आप तेलीय पदार्थ खाते हैं, पकवान ज्यादा खाते हैं तेल से बना हुआ, तो ये जो हमारा विटामिन ए है, विटामिन डी है, विटामिन ई है, विटामिन के है, ये वसा में विलय हो जाते हैं, इसलिए आसानी से ये विसर्जित नहीं होते हैं, मतलब शरीर से इनका उत्सर्जन उतना आसानी से नहीं होता है। तो हमें ज्यादा मात्रा में किस विटामिन की आवश्यकता होगी बताओ? जो जल में विलय विटामिन होगा, जैसे vitamin B, vitamin C, vitamin H, ये जल में घुलनशील होते हैं, ये शरीर से उत्सर्जित हो जाते हैं, इसलिए ज्यादा मात्रा में विटामिन की इसकी आवश्यकता होती है। इसलिए कहते हैं भैया कि आप लोग सब्जी ज्यादा खाओ, लोग कहते हैं दाल का प्रयोग ज्यादा करो, ठीक है, अंडे, दूध है ना, ज्यादा मात्रा में आप खा सकते हैं, ठीक है, चावल भी खाइए, इससे विटामिन जो आपका बी है ज्यादा मात्रा में प्राप्त होता है। विटामिन सी, जैसे आप नींबू, संतरा, जो खट्टापन होता है वहां से विटामिन सी मिलता है, नहीं बोलते हैं टमाटर की आप सलाद बनाकर खाओ। अक्सर कोई व्यक्ति बीमार होता है तो इन विटामिन की मल्टी विटामिन जिसे कहते हैं, इन्हीं का मिश्रण दिया जाता है सिरप के रूप में, मल्टी विटामिन।
क्योंकि इसकी कमी हमारे शरीर में बहुत ज्यादा हो जाती है, क्योंकि ये हमारे जल के साथ मिला रहता है। जल का विसर्जन हुआ हमारे शरीर से, मतलब जल उत्सर्जित हुआ, उसके साथ ये भी चला गया। इसलिए तो कहते हैं भैया यदि कमजोर है शरीर तो दूध ज्यादा मात्रा में आप सेवन करो, सही है कि नहीं। हरी सब्जियां ज्यादा खाओ, ठीक है। साथ में बोलते हैं सलाद की मात्रा, आप जैसे शुगर के पेशेंट हैं या किसी और के पेशेंट हैं तो सलाद खाने के लिए क्यों कहा जाता है, क्योंकि विटामिन की कमी हो जाती है और ऐसे विटामिन की कमी हो जाती है जो जल में विलय होकर के उत्सर्जित हो जाता है, ठीक। तो विलेयता के आधार पर या घुलनशीलता के आधार पर दो भागों में बांटा गया है। जल में विलय विटामिन जो जल में विलय हो जाता है, जल के साथ मिल जाता है, और वसा में विलय विटामिन जैसे आपका विटामिन ए, डी, ई और के। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जाता है यहां से कि निम्न में से कौन सा जल में विलय नहीं है, तो तीन दे देगा, बी, सी, एच और बीच में दे देगा विटामिन ए। तो जो जल में विलय नहीं है वो विटामिन ए हो जाएगा। या ऑप्शन में ऐसा दे देता है कौन सा विटामिन निम्न में से कौन सा विटामिन वसा में विलय नहीं है, तो फिर आपका तीन ऑप्शन यहां से दे देगा, एक ऑप्शन यहां से दे देगा। तो ऐसे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनते हैं। इसलिए ना मैं हमेशा कहता हूं बच्चों कि यदि आप एकदम एक एक पॉइंट पढ़ाई करते हैं, डीप में पढ़ाई करते हैं, तो अलग से ऑब्जेक्टिव पढ़ने की जरूरत ही नहीं होती, पूरा का पूरा क्लियर हो जाता है यहीं से, ठीक है। तो आप लोग यहां से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन घुमा करके कोई भी पूछा जा सकता है। एक वाक्य में उत्तर दे देगा, जल में विलय विटामिन का नाम लिखिए, तो vitamin B, vitamin C, vitamin H. वसा में विलय विटामिन का नाम, तो vitamin A, vitamin D, vitamin E और विटामिन के। ये चार विटामिन है वसा में विलय और जल में तीन विटामिन। बाकी आपका विटामिन बी जो कॉम्प्लेक्स होता है, आप लोग देखते हैं विटामिन बी कॉम्प्लेक्स लिखा रहता है, है ना। इसका कारण है उसमें कई सारे vitamin, vitamin B one, vitamin B two, vitamin B six, B twelve, दो चार विटामिन है बी के भी प्रकार, उसको भी हम चर्चा करेंगे। तो फिलहाल यहां तक क्लियर बच्चों। अब हमारा जो आगे स्टार्टअप है यहाँ पे महत्वपूर्ण विटामिन तथा उनकी उपयोगिता, जो कि क्वेश्चन एग्जाम में पूछा ही जाता है, इसलिए आपको इसको पढ़ना ही पड़ेगा। तो पहला विटामिन जो आता बच्चों, पहले नंबर पर बात करते हैं विटामिन ए की। विटामिन ए का नाम और सूत्र, ज्यादा आपको नहीं कि भाई किसका व्युत्पन्न है ये, ऐसा नहीं पढ़ना है, ठीक है। जो काम का चीज है बच्चों वही चीज मैं यहाँ पे आपको कहूंगा। नाम और सूत्र इसको तैयार करना, किसका किसका सूत्र तैयार करना वही बताऊंगा। इसका नाम होता है, मतलब रासायनिक नाम रेटिनॉल। क्या? रेटिनॉल। ऑब्जेक्टिव में पूछा जाता है विटामिन ए का रासायनिक नाम, इसका C twenty H thirty O, देखिए कार्बनिक यौगिक है, और इसकी कमी से होने वाला रोग, ठीक है, आपका हो जाता है नेत्र रोग, त्वचा का रूखापन और रतौंधी, रतौंधी मतलब रात को दिखाई ना देना, ठीक है। नेत्र रोग जिसे कहा जाता है, नेत्र रोग इससे होता है। त्वचा का रूखापन मतलब आपके त्वचा में थोड़ा सा रूखा सूखा सा लगेगा, रूखापन, आप सोचो कि ज़्यादा तेल लगाया जाए, है ना, तो ये विटामिन ए की कमी से होता है। अब इसको हम क्या करें कि भाई हमारे शरीर में कमी ना हो, तो इसके लिए हमें मांस का प्रयोग करना है, अंडे का भी प्रयोग कर सकते हैं, और जो मांसाहारी नहीं है, जो शाकाहारी हैं, वो दूध का प्रयोग करें, मक्खन का प्रयोग करें, ठीक है, दही वगैरह खाओ आराम से, ठीक है। और बच्चों आप गाजर, गाजर, हरी सब्जी, हरी सब्जी तो सब में रहेगा कि भैया हरी सब्जी आप खाओ ही खाओ। तो ये होता है विटामिन ए। विटामिन ए का रासायनिक नाम पूछा जाएगा रेटिनॉल, सूत्र याद कर लेना, स्रोत और इसके कमी से होने वाला रोग। ये रोग पूछा ही जाता है कि रतौंधी किस विटामिन के कमी से होता है, तो फिर आपको क्लियर रहेगा विटामिन ए की कमी से होता है। ठीक है बच्चों, कोई दिक्कत तो नहीं है। दूसरे विटामिन की बात करते हैं, विटामिन बी। विटामिन बी और बी में भी हम बी वन की बात करते हैं, विटामिन बी वन, इसका नाम बच्चों थायमीन। क्या? थायमीन। आप इसका सूत्र याद करोगे? बिल्कुल नहीं करना है, बिल्कुल नहीं, ठीक है, बिल्कुल याद नहीं करना है। इसकी कमी से होने वाला रोग बेरी बेरी। क्या बच्चों? बेरी बेरी बहुत बार पूछा गया है, ठीक है। लकवा जैसे बीमारी इसी से होता है, लकवा। पाचन शक्ति में कमी, पाचन शक्ति में कमी, ठीक है, पाचन शक्ति में कमी हो जाता है, ठीक है। थायमीन, विटामिन बी वन का नाम थायमीन, ये कहां से मिलेगा बच्चों? दूध से, दूध। बाकी हरी सब्जियां तो बताया ना सब में कॉमन है, हरी सब्जियां आप खाओ ज्यादा से ज्यादा, ठीक है। ईस्ट ले लो आप, ठीक, चावल का चोकर, चावल का चोकर, ये आपके उपयोगी है। विटामिन बी वन कई बार एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं बच्चों विटामिन बी टू की बात करते हैं। B two, B six, B twelve, चार ही विटामिन बी के चार प्रकार आपको पढ़ना है। तो यहां पर देखिए विटामिन कौन सा? बी टू। इसका नाम आप बताओ, तो इसका नाम है राइबोफ्लेविन, राइबोफ्लेविन, ठीक है, राइबोफ्लेविन। इसका भी सूत्र आपको याद नहीं करना है। इसकी कमी से क्या होता है बच्चों? त्वचा में फटना, त्वचा में फटना मतलब त्वचा फटने लग जाए, ओठों का फटना, ओठों का फटना, ठीक है, ओंठ फटने लग जाए बच्चों, या तो आप जीभ की बात करें, जीभ फटने लग जाए, तो ये कमी आपको किसके कारण होता है? राइबोफ्लेविन, अर्थात मतलब ये जो रोग है ये विटामिन बी टू की कमी से होता है। इसमें भी सेम वही चीज है, दूध आप खाओ, हरी सब्जियां, मतलब किससे मिलेगा भाई? हरी सब्जियों से मिलेगा, ठीक है। और ठीक है, आप ले लो ईस्ट, अंडे, मांस, ठीक है, चोकर युक्त चावल, लीवर, ठीक है, अंडे, ये चीजें। कभी ये नहीं पूछा जाता है कि ये कहां से मिलेगा, स्रोत कभी नहीं पूछा जाता है। रासायनिक नाम, रासायनिक नाम और कमी से होने वाला रोग हमेशा पूछा जाता है, तो ये आप लोगों को ध्यान में रखना है। रासायनिक नाम और कमी से होने वाला रोग पूछा ही पूछा जाता है। इसके बाद बात करते हैं बच्चों vitamin B six. Vitamin B six का नाम है राइबोफ्लेविन। क्या? Riboflavin, sorry vitamin B two का है, ये गलत हो गया। इसका नाम है बच्चों पायरिडॉक्सिन। क्या? पायरिडॉक्सिन, पायरिडॉक्सिन। इसकी कमी से आप रोग याद कर लो बस, रक्ताल्पता, क्योंकि स्रोत पूछे ही नहीं जाता है। रक्ताल्पता, क्या? रक्ताल्पता, रक्त की कमी हो जाना बच्चों रक्ताल्पता कहलाता है, ठीक है। स्नायु तंत्र में बिगाड़, ठीक, तो रक्ताल्पता मुख्य रूप से ये पूछा जाता है। अब मैं वही चीज आपको कराऊंगा जो पूछा जाए, जो ना पूछा जाए तो उसके लिए मैं क्यों परेशान हूं भाई, है ना, सही है कि नहीं। अब बोर्ड एग्जाम पास में आ चुका है, बाकी तो आपके बुक में खूब सारा मिलेगा। विटामिन बी ट्वेल्व साइनोकोबालामिन, साइनोकोबालामिन, ठीक है, याद है आप लोगों को, कोबालामिन, ठीक है, साइनोकोबालामिन। अब इसका भी स्रोत आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है, बस इसका ये समझो कि ये मुख्य रूप से इससे ईमान, एनीमिया, एनीमिया, एनीमिया में विकृत, मतलब एनीमिया आपका बुखार बिगड़ जाए, ठीक है, और जैसे जीभ में दाढ़, ठीक है, एनीमिया में विकृत याद कर लेना, ठीक, ये चीज आप एक ही याद रखो, एनीमिया यदि हो रहा है तो विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से, ठीक, ये चीज हो गया बच्चों। तो ये विटामिन ए और विटामिन बी हुआ। अब विटामिन यदि हम सी की बात कर लेते हैं, विटामिन एच यदि आपसे कोई पूछे तो विटामिन एच का नाम है बायोटीन, विटामिन एच इसका नाम है बायोटीन, क्या है? बायोटीन। इसकी कमी से मुख्य रूप से लकवा और चर्म रोग होता है बच्चों, क्या होता है? चर्म रोग, ठीक, ये दो, लकवा और चर्म रोग, ठीक है। और आप तैयार कर लो विटामिन सी, एस्कॉर्बिक अम्ल, ये महत्वपूर्ण है, यहां से क्वेश्चन पूछा जाता है। एस्कॉर्बिक अम्ल से हमेशा क्वेश्चन पूछा गया है। एस्कॉर्बिक अम्ल के कमी से स्कर्वी रोग हो जाता है, पायरिया, स्कर्वी और पायरिया, स्कर्वी और पायरिया। इसका स्रोत क्या है बच्चों? खट्टे पदार्थ, खट्टे पदार्थ लिख लो आप, खट्टे पदार्थ। खट्टे पदार्थ में क्या क्या आ जाएंगे आपका, हो जाएगा संतरा हो जाएगा, नींबू हो जाएगा, अंगूर हो जाएगा, टमाटर हो जाएगा, आंवला हो जाएगा, ये खट्टे पदार्थ, ठीक है, याद रखिएगा। इसके बाद विटामिन डी, विटामिन डी का नाम कोई बताएगा? एर्गो कैल्सीफेरॉल, बड़ा खतरनाक है इसका, एल्गो कैल्सीफेरॉल, कैल्सीफेरॉल, एल्गो कैल्सीफेरॉल। ये कहां से मिलता है? दूध, अंडे, मांस से मिलता है। इससे हो जाता है रिकेट्स, क्या हो जाता है? रिकेट्स, विटामिन डी से रिकेट्स होता है। इसके बाद बच्चों vitamin E, vitamin E tocopherol, क्या? टोकोफेरॉल, विटामिन ई टोकोफेरॉल। प्रजनन में कमी हो जाना, मतलब प्रजनन क्षमता में कमी हो जाना, ठीक है, ये चीज होता है, प्रजनन क्षमता में कमी हो रहा मतलब विटामिन ई। और विटामिन के, विटामिन के, विटामिन के बताओ आप, विटामिन के है फाइलोक्विनोन, ठीक है, विटामिन के। यहां पर बच्चों खून का बहाव, खून का जमना, रक्त स्राव, मतलब रक्त जैसे बीमारी आ जाएगा, वो आपका कहलाएगा विटामिन के, ठीक। तो ये आप लोगों को मुख्य रूप से इनका रासायनिक नाम और होने वाली रोग, इनके कमी से कौन सा रोग होता है उसे तैयार करना है, ठीक है बच्चों, कोई दिक्कत नहीं। टोकोफेरॉल से क्या होता है? प्रजनन क्षमता में कमी, प्रजनन क्षमता में कमी, ठीक, ये चीज है। तो उम्मीद करता हूं कि आप लोग विटामिन से जो भी यदि रोग होगा, क्वेश्चन बनेगा ऑब्जेक्टिव टाइप में, तो वो बन जाएगा बच्चों। इसमें कुछ है नहीं यार, इसमें कुछ है ही नहीं है, ज्यादा आपको रट्टाफिकेशन की जरूरत नहीं पड़ेगी। एक बार आप पूरे विटामिन का नाम है ना और उसके कमी से होने वाले रोग ये तैयार कर लेना।